आज आपको यह जानकर बहुत ही गर्व महसूस होगा कि भारत के पिनाका जैसे मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर ने अमेरिका की दिग्गज कंपनी लॉकहीड मार्टिन के होश उड़ा दिए, क्योंकि भारत के पिनाका मल्टी बैरल रॉकेट लांचर के सामने अमेरिका के गाइडेड मल्टीपल लॉन्च रॉकेट सिस्टम यानी कि GMLRS को ग्लोबल अटेंशन के मामले में हार का सामना करना पड़ा। खबर कुछ ऐसी है कि जब से फ्रांस ने भारत के पिनाका रॉकेट लॉन्चर को खरीदने का विचार किया, तब से भारत के पिनाका रॉकेट लॉन्चर को बहुत ही मजबूत ग्लोबल अटेंशन हासिल हुआ। यानी कि फ्रांस द्वारा भारत के पिनाका को खरीदे जाने जैसी खबरों ने पूरी दुनिया का ध्यान भारत के पिनाका रॉकेट की ओर आकर्षित किया। लेकिन भारत के पिनाका को लेकर चौंकाने वाली खबर तो इससे भी कहीं ज्यादा बड़ी खबर है। खबर कुछ ऐसी है कि भारत के पिनाका रॉकेट को मिलने वाले ग्लोबल अटेंशन की वजह से अमेरिका की दिग्गज कंपनी लॉकहीड मार्टिन परेशान हो गई, क्योंकि भारत के पिनाका रॉकेट की तुलना सीधे सीधे अमेरिका के GMLRS से की जा रही है और दावा है कि भारत का पिनाका रॉकेट बहुत ही जल्द निकट भविष्य में अमेरिका के GMLRS के बाजार को खत्म कर देगा, क्योंकि भारत का पिनाका अमेरिका के GMLRS के टक्कर में एक मजबूत विकल्प बन चुका है। जैसे कि दोनों की क्षमता लगभग एक बराबर ही है, लेकिन भारत के पिनाका रॉकेट लॉन्चर के प्रति यूनिट की कीमत केवल आज के तारीख में बयासी लाख रुपए मात्र है, जबकि अमेरिका के GMLRS की कीमत प्रति यूनिट एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए है। यह कीमत बिना किसी रॉकेट के केवल लॉन्चर यूनिट की कीमत है। यानी कि अमेरिका के एक रॉकेट लॉन्चर के कीमत में अमेरिका के ही समान भारत के दो दो पिनाका रॉकेट लॉन्चर उपलब्ध होंगे। ऐसे में भारत का पिनाका रॉकेट लॉन्चर उन देशों की सबसे बड़ी प्राथमिकता होगी जो विकासशील या गरीब देश हैं। और आज के महंगे युद्ध में भारत का पिनाका रॉकेट लॉन्चर एक बहुत ही अच्छा विकल्प है। खुद भारत की सेना ने पहले 10 रेजिमेंट पिनाका रॉकेट लॉन्चर खरीदे और अब फिर से भारत की सेना ने 22 रेजिमेंट पिनाका रॉकेट खरीदने का ऐलान किया। ऐसे में भारत के सेना के पास में कुल 32 रेजिमेंट पिनाका रॉकेट लॉन्चर होंगे। बता दें कि एक रेजिमेंट में 12 यूनिट पिनाका रॉकेट लॉन्चर शामिल है। इस हिसाब से पूरे 32 रेजिमेंट में तीन सौ चौरासी यूनिट पिनाका रॉकेट लॉन्चर शामिल होंगे। हालांकि अब यहाँ पर जब से ग्लोबल मीडिया रिपोर्ट में भारत के पिनाका रॉकेट लॉन्चर को अमेरिका के GMLRS का सबसे बड़ा प्रतिद्वंदी दिखाया गया तो यह बात अमेरिका को हजम नहीं हो रही है। लेकिन यहाँ भारत के लिए बहुत ही गर्व की बात है कि भारत ने आधे कीमत में अमेरिका के टक्कर का रॉकेट लॉन्चर बनाकर दुनिया को एक नया विकल्प दे दिया।